हेलो एवरीवन, आज है 25 जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं NHPC के बारे में। सौ रुपये के नीचे जा चुका है ये शेयर और देखा जाए तो आज मॉर्निंग में थोड़ी बहुत रफ्तार थी, लेकिन अभी धीरे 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 करके नीचे जा रहा है। सौ रुपये का एक लेवल था सपोर्ट वाला, वो यहाँ पर टूटता हुआ नज़र आ रहा है। देखते हैं कि एंड ऑफ the day वापस से सौ रुपये के ऊपर जाता है कि नहीं। बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, NHPC का जो शेयर है वो निन्यानवे रुपये का है। एक महीने में यहाँ पर ढाई परसेंट की गिरावट भी है। एक बड़ी रफ्तार आई थी यहाँ पर, बाद में जैसे ही इलेक्शन के रिजल्ट्स आए एक झटके में एक झटके में ये गिरा था तकरीबन बारह से तेरह परसेंट। बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली ज़रूर थी, लेकिन फिर से रिकवरी आई और अभी अगर आप देखोगे तो बहुत ही साइलेंटली जा रहा है ये ये नीचे की तरफ। एक सौ तीन रुपये से बहुत ही साइलेंटली, एक दिन में कोई बहुत बड़े मूव्स नहीं आ रहे, ना ही तेज़ी वाले ना ही गिरावट वाले, लेकिन बहुत ही साइलेंटली ये धीरे धीरे करके हर रोज़ बीस पैसा, पचास पैसा, पैंसठ पैसा, एक रुपया करके नीचे की तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है। अगर आप एक साल की बात करो तब भैया खूब पैसा बना है, एक सौ बीस परसेंट का ग्रोथ है। पैंतालीस रुपये से ऐसा भागा था कि सौ रुपये से ऊपर गया, लेकिन सौ से एक सौ पाँच के आसपास एक रेजिस्टेंस लेवल ज़रूर था, वहाँ से गिरावट हमें देखने को मिली। फिर एक बड़ी तेज़ी यहाँ पर आई थी और उसको एक सौ तेरह पे लेकर गई, सौ रुपये का रेजिस्टेंस तोड़ा और एक ब्रेकआउट का सिनारियो देखने को मिला। लेकिन उसके बाद जैसे ही इलेक्शन के रिजल्ट्स आए एक झटके में गिर गया। अब सौ रुपये का जो लेवल है वो एक सपोर्ट के तौर पर यहाँ पर काम कर रहा है, एक इनिशियल सपोर्ट के तौर पर यहाँ पर काम कर रहा है। और देखते हैं कि ये जो इनिशियल सपोर्ट है वो इंटैक्ट रह भी पाता है कि नहीं। अगर नहीं रह पाता तो नीचे के लेवल पर मुझे लगता है कि जो नेक्स्ट लेवल सपोर्ट है वो पचासी रुपये के आसपास है, वो, वो और वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखने को मिलेगा वहाँ पर। और जहाँ तक वैल्यू और वॉल्यूम्स की बात करें, सॉरी, तो बड़ी क्वांटिटी में ट्रेडिंग तो हो ही रही है। बाजार जस्ट अभी खुला है और, और तकरीबन पैंसठ करोड़ सॉरी पैंसठ लाख से भी ज़्यादा के शेयर्स ट्रेड हो चुके हैं। तो बड़ी क्वांटिटी में ट्रेडिंग तो चल ही रही है। यहाँ पर ऑल टाइम हाई इसका एक सौ अट्ठारह का है, जो कि अभी हाल फिलहाल में ही बना था। मार्केट कैप इसका एक लाख करोड़ क्रॉस हो चुका है। कंपनी को लेकर अगर हम बात करने जाए तो according to money control user hundred percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, बेचने की बात कोई भी नहीं कर रहा है। और डिविडेंड भी देखोगे तो भैया अच्छा पे कर रहा है, अच्छा पे कर रहा है। इस बार इसने एक रुपये चालीस पैसे का डिविडेंड फरवरी में पे करा और उसके साथ साथ मई में भी इन्होंने डिविडेंड अनाउंस करा है। तो देखा जाए तो कंपनी ने डिविडेंड तो बहुत अच्छा पे करा है, दो रुपये के आसपास, अभी भी तकरीबन पचास पैसे के आसपास का है, मतलब कुल मिलाकर दो रुपये के आसपास का डिविडेंड पे करा है इस साल। पिछले साल भी अगर आप देखोगे तो, तो तकरीबन तकरीबन दो रुपये के आसपास का ही था और पिछले साल तो ये पैंतालीस रुपये का शेयर था।
पैंतालीस रुपये का शेयर था पिछले साल तो। तो आने वाले टाइम में जिस तरीके से शेयर प्राइस बढ़ रहा है, मुझे लगता है कि डिविडेंड भी थोड़ा बहुत बढ़ता हुआ नजर आएगा और अच्छा खासा डिविडेंड पे कर रहा था। इवन तीस रुपये का था, पैंतीस रुपये का था, तब भी ऑलमोस्ट एक रुपये अस्सी पैसे का डिविडेंड पे कर रहा। तो अच्छा खासा डिविडेंड यील्ड कह लो यहाँ पर, तो वो मिला ज़रूर है लोगों को। और कंपनी में अगर हम इसकी वेबसाइट की तरफ चले तो देखो इनका पावर का बिजनेस है, ठीक है। इनकी सबसे ज़्यादा कैपेसिटीज़ जो है वो हाइड्रो में है, सबसे ज़्यादा तकरीबन सात हज़ार मेगावाट की कैपेसिटीज़ है। लेकिन कंपनी ने बोला है कि 2025 तक ये इसको 9000 मेगावाट तक लेकर जाएंगे। इसके अलावा रिन्यूएबल्स में भी अगर आप देखोगे, आप इनके पावर में अगर आप देखते हो, जो हाइड्रो की बात करें तो कई सालों से है ये और कई सालों से अलग अलग कैपेसिटीज़ इनकी देखने को मिल रही है। कुल मिलाकर इनकी, जैसे कि मैंने कहा कि हाइड्रो में तकरीबन सात हज़ार मेगावाट से भी ज़्यादा की कैपेसिटीज़ है और ये लगातार बढ़ा रहे हैं। जैसे कि 2024 में ही अगर आप देखोगे यहाँ पर तो दो इन्होंने एडिशन करा है कोलपी सोलर पावर प्रोजेक्ट का, उत्तर प्रदेश में पैंसठ मेगावाट का है ये, और उसके अलावा सांची सोलर पावर प्रोजेक्ट, तो वो भी इसी साल इन्होंने यहाँ पर इनोग्रेट करा हुआ है। और अभी और कई सारे पावर इनके और आने वाले हैं, ठीक है। पिछले कुछ टाइम से लंबा ब्रेक लगा ज़रूर था। अगर आप देखो तो दो, दो हज़ार अठारह में इन्होंने दो पावर प्रोजेक्ट स्टार्ट करे थे, उसके बाद उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस तक, और मतलब तेईस तक नहीं आया, चौबीस में वापस से एक बड़े पैमाने पर एक्सपांशन मोड चल रहा है इनका। और सोलार में भी देखो तो तकरीबन तीन सौ बीस मेगावाट का जो पीएम मोदी ने ही इनोग्रेट करा हुआ था, वो भी इस साल, इसी साल सितंबर में आपको कमीशन होता हुआ नज़र भी आ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। सोलार की बात करो, विंड की बात करो, कंपनी लगातार जो है वो अपनी कैपेसिटीज़ को बढ़ा रही है। एक कंसर्न यहाँ पर ज़रूर है, वो है डेट को लेकर। कई लोगों ने इसको बारे में रेज भी करा है कि कंपनी के ऊपर ऑलरेडी ऑलरेडी कंपनी के ऊपर तकरीबन बाईस से पच्चीस हज़ार करोड़ का कर्जा है और कंपनी और यहाँ पर छः हज़ार करोड़ का डेट और उठाने वाली है। तो देखिए डेट है इनके ऊपर, बहुत बड़ा कर्जा है, उसमें कोई शक की बात नहीं है। लेकिन अगर आने वाले टाइम में कंपनी इस डेट को जो एक्सपांशन के लिए इस्तेमाल कर रही है, अगर उसके चलते अगर कंपनी जो है अपने रेवेन्यू प्रॉफिट्स बढ़ाने में कामयाब होती है तो मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इन्हें। और जहाँ तक वैल्यूएशन की बात करी जाए तो अट्ठाईस का पी है, थोड़ा सा महंगा है सेक्टर पी तेईस के मुकाबले। और ये क्यों महंगा है? क्योंकि पिछले दो क्वार्टर के नंबर इनके उतने अच्छे नहीं थे, क्वार्टरली जो रिजल्ट्स आते वो उतने अच्छे नहीं थे। अगर वो अच्छे होते तो पी रेशो इनका एडजस्ट हो जाता, लेकिन वो अच्छे नहीं थे। पचास परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। फाइनेंशियल्स अगर हम बात करें तो लास्ट दो क्वार्टर के नंबर एवरेज रहे हैं और लास्ट मार्च में तो दो हज़ार पाँच सौ करोड़ के ही रेवेन्यू थे और प्रॉफिट पाँच सौ पचास करोड़ का था। उससे पहले अगर आप दिसंबर में देखो तो दो हज़ार छः सौ करोड़ के रेवेन्यू थे और चार सौ नब्बे करोड़ का प्रॉफिट था। जबकि इससे पहले के सालों में अगर आप देखोगे तो दिसंबर और मार्च के number at least revenue wise चलो ठीक है उतने ही थे, लेकिन प्रॉफिट एटलीस्ट छः सौ और सात सौ करोड़ के आसपास का था, तो वो कम हुआ है यहाँ पर।
लेकिन हालांकि इनके जून और सितंबर क्वार्टर से बहुत ज़्यादा उम्मीदें होती है, क्योंकि ये दो क्वार्टर ऐसे होते हैं जहां पर रेवेन्यू प्रॉफिट ऑटोमेटिकली बहुत ज़्यादा बढ़ा, मतलब बढ़ते हुए नज़र आते हैं। जैसे कि जून 2023 में देखोगे तो 3000 करोड़ से भी ज़्यादा के रेवेन्यू थे और सितंबर में 3200 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू थे और प्रॉफिट 1000 और 1500 करोड़ के आसपास का था। और ये सिर्फ दो, दो, और ये सिर्फ 2023 की बात नहीं है, 2022 में भी अगर आप देखोगे तो जून और सितंबर में प्रॉफिट आप देखो 1000 करोड़ और 1500 करोड़ और रेवेन्यू भी 3000 करोड़ से से ज़्यादा का ही था। अगर आप 21 में देखोगे तब भी आपको यही सिनारियो देखने को मिलेगा यहाँ पर। तो जनरली जून और सितंबर क्वार्टर से उम्मीदें ज़्यादा होती है, तो यहाँ पर नेक्स्ट जून क्वार्टर के नंबर आने वाले हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि वो भी अच्छे नंबर्स हो, क्योंकि पिछले कुछ सालों में भैया जून और सितंबर ने काफ़ी हाई बेंचमार्क सेट करा हुआ है, तो नज़र होनी चाहिए वहाँ पर। और जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग 67.40% की है। प्रमोटर कौन है? गवर्नमेंट है, यहाँ पर सरकारी कंपनी है ये। 6.02% म्यूचुअल फंड के पास है, 5.29% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 6.80% एफ आई एस लेकर बैठे हैं। रिटेल और अदर के मिलाकर 14.49% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 9.88% पर है और जो अदर पार्टीज है वो 4.61% का स्टेक यहाँ पर लेकर बैठे हुए हैं। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ NHPC को लेकर तो अगेन मैं कहूँगा कंपनी ख़राब नहीं है, लेकिन एक झटके में बहुत बड़ी जब तेज़ी आई थी यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर कि पचास रुपये से जब सीधा 100 पे गया था ये, उसके बाद कंसोलिडेशन वाला फेज़ अभी इसका चल रहा है। गर्मियों के टाइम में ऑटोमेटिकली शेयर प्राइस में तेज़ी आती है और वो हमने देखी भी थी यहाँ पर कि 78 से ये 113 पे चला गया, लेकिन अब करेक्शन वाला माहौल यहाँ पर चल रहा है। और मुझे लगता है कि अगेन देखो लॉन्ग टर्म का अगर आउटलुक है तो बेचने की ज़रूरत नहीं है, बने रहो यहाँ पर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर थोड़े बहुत करेक्शन आएंगे भी तो लॉन्ग टर्म में रिकवरी आपको डेफिनेटली देखने को मिल जाएगी। लेकिन जहाँ तक बात आती है फ्रेश बाइंग की, मुझे लगता है कि नब्बे रुपये के लेवल पर आपकी नज़र होनी चाहिए खरीदारी के लिए। पचासी से नब्बे रुपये का लेवल मुझे पसंद आता है, वहाँ पर अच्छे खासे मौके बनेंगे। या फिर अब अभी से खरीदारी करना चाहते हो तो आपका जो अप्रोच है वो बाय ऑन डिप्स का होना चाहिए कि हर दस परसेंट के डिक्लाइन पे मैं धीरे धीरे ऐड करूँगा, ना कि किसी एक लेवल पर, पर, पर बहुत सारे शेयर्स। और आपका जो आउटलुक है वो लॉन्ग टर्म का होना चाहिए, शॉर्ट टर्म का नहीं। लॉन्ग टर्म के लिहाज से मुझे कोई खराबी नहीं लगती है, शॉर्ट टर्म के लिहाज से अप्स एंड डाउन्स आपको यहाँ पर देखने को ज़रूर मिलेंगे। और एक और कंपनी है और वो है एस जे वी एन, ये भी सरकारी कंपनी है। इसका भी चार्ट पैटर्न कुछ इसी की तरह है, लेकिन हालांकि एस जे वी एन ने कुछ ज़्यादा ही रिटर्न बना कर दिया है, दो सौ बारह परसेंट का रिटर्न है, जो कि NHPC से कुछ ज़्यादा ही है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो कमेंट में इसका भी नाम लिखिएगा, जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना ही जल्दी वीडियो आएगा। और NHPC को लेकर ये यही कहूँगा कि वेट एंड वॉच, जल्दबाजी मत करना यहाँ पर, और या फिर बाय ऑन डिप्स के अप्रोच के साथ ही चलिएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ, पसंद आए हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल वगैरह पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और NHPC के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.